Hello everyone, welcome once again in our YouTube channel Techno Rajasthan. तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान विद्युत विभाग भर्ती 2021 के बारे में, जो JVVNL सहित राजस्थान की पांचों बिजली कंपनियों के अंदर तेईस सौ सत्तर पदों पर वैकेंसी निकल रखी है। तो इसी के फॉर्म रीओपन हो चुके हैं एंड जो एग्जामिनेशन स्कीम भी आ चुकी है। और आप सभी के काफ़ी टाइम से कमेंट आ रहे हैं कि जो इसका सिलेबस क्या रहने वाला है, topic Wise एक एक topic Wise syllabus क्या रहेगा, विस्तृत फुल सिलेबस हम देख लेते हैं। जो आपकी LDC, commercial assistant, stenographer, junior engineer, junior accountant सभी वैकेंसीज का सिलेबस क्या रहेगा, क्या एग्जाम के अंदर पूछा जाएगा, क्या एग्जाम पैटर्न रहेगा, सब कुछ हम यहाँ पे देख लेते हैं। ठीक है, तो डिटेल वाइज मैं आपको सिलेबस बता रहा हूँ एक एक topic Wise. ठीक है, तो पूरा वीडियो आप सभी ध्यान से देखिएगा, पूरा वीडियो स्किप मत करना। ठीक है, एक एक topic Wise आपको यहाँ पे जानकारी मिल जाएगी। एंड दोस्तों, साथ ही में आप जो dekhdemo application है, यहाँ पर जो आप अपने कॉमर्शियल असिस्टेंट एग्जाम की तैयारी कम समय के अंदर कर सकते हैं और मात्र पाँच सौ निन्यानवे रुपये में आपको ये कोर्स मिल जाएगा, जहाँ पर आपको math, reasoning, English, Hindi, Rajasthan GK की तैयारी आप यहाँ पे कर सकते हैं। ठीक है, हेल्पलाइन नंबर यहाँ पे दे रखा है और अगर आप हमारा coupon code techno ten use करते हैं तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं जो इसका ऑफिशियल सिलेबस आ चुका है और Exam scheme के ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ, इसके बारे में भी हम देख लेंगे अभी बाद में, बट पहले हम देख लेते हैं जो topic Wise syllabus क्या रहेगा। ठीक है, तो आप सभी काफ़ी टाइम से कमेंट कर रहे हैं, आपकी डिमांड आ रही है कि topic Wise syllabus बताइए, तो आपके लिए वीडियो लेकर आ चुके हैं। ठीक है, और ये आपको pdf file भी हमारे द्वारा प्रोवाइड करा दी जाएगी, कहाँ से आपको डाउनलोड करना है वो भी आपको इसी वीडियो के अंदर जानकारी मिल जाएगी। ठीक है, तो इसके अंदर आपको पता है कि जो क्या क्या सब्जेक्ट आपके आने वाला है, बट आपको ये नहीं पता कि टॉपिक कौन कौन से रहेंगे, कि उस सब्जेक्ट के अंदर कौन से टॉपिक में से कौन से सवाल आएंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं जो आपकी रीजनिंग एबिलिटी है। ठीक है, जो तार्किक योग्यता वाला सब्जेक्ट है उसके अंदर कौन-कौन से आपके टॉपिक रहेंगे। ठीक है, और आप सभी अपनी तैयारी जारी रखिए और एग्ज़ाम इसका जुलाई के लास्ट तक या फिर अगस्त के अंदर हो सकता है। फॉर्म रीओपन हो चुका है, अगर आपने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है तो फॉर्म फिलअप कर दीजिएगा। ठीक है, तो रीजनिंग एबिलिटी के अंदर बात करें तो जो आपका सिलेबस क्या रहेगा रीजनिंग एलिजिबिलिटी के अंदर, सॉरी एबिलिटी के अंदर। ठीक है, तो रीजनिंग के अंदर जो सबसे फर्स्ट टॉपिक आपका सीटिंग अरेंजमेंट एंड पजल वाला। ठीक है, तो आप अगर तैयारी करें तो आपको इन टॉपिक के बारे में पता ही होगा, जो सीटिंग अरेंजमेंट का रहता है एंड जो पजल्स रहता है। ठीक है, बैंकिंग के अंदर जिस प्रकार आता है उसी प्रकार भी यहाँ पर आएगा, क्योंकि इसका एग्ज़ाम भी IBPS करवा रहा है। ठीक है, तो सीटिंग अरेंजमेंट एंड पजल्स इसमें रहेगा। एंड उसके बाद जो इनइक्वलिटीज़, इनइक्वलिटीज़ जो रीजनिंग का टॉपिक है वो इसके अंदर पूछा जाएगा। एंड उसके बाद जो सिलोगिज्म है वो आपके इसके अंदर टॉपिक रहेंगे। ठीक है, तो इनइक्वलिटीज़, सिलो स्लोगिज्म एंड जो इनपुट आउटपुट, ठीक है। एंड उसके बाद जो डाटा सुफिशिएंसी है एंड उसके बाद जो ब्लड रिलेशन है, जो आपके रक्त संबंध रहता है, जैसे माता पिता का संबंध उससे इससे, ठीक है, जो पीढ़ी वाइज पीढ़ी जैसे तीसरी पीढ़ी का संबंध से लेकर इस प्रकार के जो ब्लड रिलेशंस के समथिंग क्वेश्चंस आते हैं वो आपका रीजनिंग के अंदर आएगा, ठीक है। एंड इसकी pdf फाइल भी आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो और अभी इस वीडियो के अंदर भी मैं आपको कंप्लीट topic Wise बता देता हूँ, ऑर्डर एंड रैंकिंग, ठीक है। एंड जो अल्फा न्यूमेरिक सीरीज़ है तो ये आपका रीजनिंग का टॉपिक है। एंड डिस्टेंस एंड डायरेक्शन वाला हो गया, ठीक है, जो दिशा एवं दूरी से संबंधित प्रश्न आते हैं, ठीक है, जैसे वो सीधा गया फिर दाया मुड़ा फिर बाया मुड़ा, इस प्रकार के क्वेश्चंस आएंगे आपके। एंड जो वर्बल रीजनिंग के क्वेश्चंस आएंगे, कोडिंग एंड डिकोडिंग, ठीक है, जो ए बी सी डी से अल्फा न्यूमेरिकल तरीके से जो कोडिंग एंड डिकोडिंग के क्वेश्चंस आते हैं वो आपके पूछे जाएंगे। And number series, letter series, ठीक है। एंड जो क्लॉक के क्वेश्चंस है, odd man output, shape and mirror, ठीक है। तो ये तो आपके रीजनिंग के टॉपिक हो गए। एक बार आप यहाँ से स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और pdf फाइल भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवा दी जाएगी, ठीक है। हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी आपको pdf फाइल मिल जाएगी। तो ये रीजनिंग के टॉपिक है, आप सभी यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। और कुछ भी हेल्प चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो बात करें इंग्लिश के अंदर आपके कौन-कौन से टॉपिक आने वाला है, जो इंग्लिश भी इसमें सब्जेक्ट है। एंड जो Exam scheme का वीडियो मैंने आपको बता दिया है, Techno Rajasthan डॉट कॉम पर भी आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी सिलेबस को लेकर एंड एग्जामिनेशन पैटर्न को लेकर, स्कीम को लेकर, ठीक है। तो इंग्लिश के अंदर आपके क्या-क्या रहने वाला है, ठीक है। तो इंग्लिश के अंदर जो क्लोज टेस्ट है, रीडिंग कंप्रेशन है, कंप्रहेंशन है, एंड जो सब स्पॉटिंग एरर्स है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट है, सेंटेंस करेक्शन है, पारा जम्बल्स है, and fill in the blanks है, एंड जो पैरा सेंटेंस कंप्लीशन है। तो इस प्रकार का आपका इंग्लिश के अंदर रहेगा, ठीक है। हो सकता है एक दो टॉपिक इसमें और ऐड भी हो सकता है या फिर कुछ कम भी हो सकता है, ठीक है। तो ये आपका इंग्लिश का इसमें रहेगा, ठीक है। एंड उसके बाद हम बात करें जो आपके मैथमेटिक्स से रिलेटेड है, जो क्वांटिटी एप्टीट्यूड से संबंधित आपका topic Wise सिलेबस क्या क्या रहेगा वो हम देख लेते हैं, ठीक है। तो जो आपके मैथ्स मान लो या फिर क्वांटिटी एप्टीट्यूड मान लो इसको, ठीक है। तो इसके अंदर जो आपका सिलेबस रहेगा सबसे फर्स्ट रहेगा आपका डाटा इंटरप्रेशन का, ठीक है, डाटा इंटरप्रेशन का। एंड इसके बाद जो सिंप्लीफिकेशन एंड अप्रोक्सीमेशन, अप्रोक्सीमेशन, ठीक है। एंड जो उसके बाद जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, एंड उसके बाद जो डाटा सुफिशिएंसी है, एंड उसके बाद जो मेंसुरेशन है, एवरेज है, प्रॉफिट एंड लॉस है, लाभ हानि औसत, ठीक है। तो हिंदी में भी आप सभी को पता ही है, नॉर्मल से ये वर्ड है। एंड उसके बाद जो रेशियो एंड प्रोपोर्शन है, and work time energy and time and distance pro probability, and जो relations, simple and compound interest, ठीक है। एंड उसके बाद जो परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन एंड जो पार्टनरशिप है, सीक्वेंस एंड सीरीज़ है, तो ये आपके जो मैथमेटिक्स है, जो न्यूमेरिकल एबिलिटी है या फिर जो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है, उसके अंदर ये आपके प्रश्न आएंगे, ठीक है। एंड कितने मार्क्स का आएंगे वो आपको मैं कल बता चुका हूँ और अभी इसी वीडियो के लास्ट में भी आपको मैं बता दूंगा। एंड इसके बाद बात करें जो GK करंट इवेंट राजस्थान का, ठीक है, तो राजस्थान का भी उसमें बता चुका हूँ एग्ज़ाम के अंदर कितने क्या क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। एंड जो GK के अंदर नेशनल एंड इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस है, person and place in recent news है, जो भी आपके करंट अफेयर्स से संबंधित है वो भी आप पढ़ लीजिएगा। एंड गेम्स एंड स्पोर्ट्स से रिलेटेड भी जो भी अभी रिसेंटली जो भी हुआ है वो भी आप पढ़ लीजिएगा। एंड उसके बाद जो इंडियन हिस्ट्री है, सिविक्स है, जियोग्राफी है एंड डेली साइंस है, इंडियन पॉलिटी, ठीक है। एंड जो राजस्थानी जो GK के अंदर राजस्थान GK को ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा, ठीक है, उसको ज़्यादा रेफरेंस दिया जाएगा। And static GK in relation with current events, ठीक है, तो ये आपका GK का सिलेबस रहेगा, ठीक है। तो आप सभी ये देख सकते हैं, ये आपका सिलेबस रहने वाला है। एंड उसके बाद जो बात करें हिंदी के अंदर क्या क्या पूछा जाएगा, तो हिंदी के अंदर जो वर्तनी शुद्धि है, वाक्य शुद्धि है, वाक्यों के रिक्त स्थानों की पूर्ति है, अपठित गद्यांश है, वाक्यों का क्रम संयोजन एंड जो व्याकरण के अन्य व्याकरण के अंदर जैसे मैं विलोम शब्द, पर्यायवाची, अनेकार्थक शब्द, एकार्थी शब्द, ठीक है, तो ये इस प्रकार के आपके जो हिंदी व्याकरण से संबंधित प्रश्न जो इस सिलेबस के अंदर रहने वाला है, ठीक है। तो आप सभी देख लीजिएगा। एंड जो आप dekhdemo एप्लीकेशन पर अपनी तैयारी भी कर सकते हैं और मात्र पाँच सौ निन्यानवे रुपये में ये कोर्स आपको मिल जाएगा। एंड साथ ही में फ्री टेस्ट सीरीज़ भी आपको मिल जाएगी और इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और अगर आप जो सभी एग्जाम की टेस्ट सीरीज़ चाहते हैं तो दो सौ निन्यानवे रुपये में वो भी आपको मिल जाएगी। एंड TECHNO10 अगर कूपन कोड यूज़ करेंगे तो टेन परसेंट आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। और पच्चीस सौ प्लस ही आपको क्वेश्चन यहाँ पे मिल जाएंगे। एंड इसी के साथ ही जो एक बड़ा अनाउंसमेंट है, जो भी जूनियर अकाउंटेंट की तैयारी कर रहे हैं JVVNL की, तो उन सभी के लिए फ्री टेस्ट है। फ्री टेस्ट कब है? बीस जून दो हज़ार इक्कीस को टाइम रहेगा इसका रात्रि आठ से नौ बजे तक, ठीक है। न्यू पैटर्न पर आधारित है, तो आप dekhdemo एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिएगा, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो आपको ये सिलेबस की जानकारी देनी थी। एंड एक बार मैं आपको शॉर्ट में स्कीम भी बता देता हूँ, हालांकि पहले मैं बता चुका हूँ। और ये pdf फाइल आपको हमारी website Techno Rajasthan dot com और इसकी लिंक, pdf की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल पर भी आपको मिल जाएगी, ठीक है। एंड जो एग्ज़ाम की स्कीम आप सभी को बता चुका हूँ, ठीक है दोस्तों, और फिर से एक बार आपको बता देता हूँ कि जो किस प्रकार आपके रहेगा। एंड आपके जो कमेंट आ रहा है कि प्रोफेशनल नॉलेज का मतलब क्या है। तो प्रोफेशनल नॉलेज का मतलब है कि जो आपने स्टडी कर रखी है, जैसे बीकॉम के अंदर आपने कॉमर्स से रिलेटेड जो भी पढ़ रखा है वो आपका प्रोफेशनल नॉलेज के अंदर आता है। एंड उसके बाद जैसे जिन्होंने बीटेक कर रखी है, जैसे मैकेनिकल इंजीनियरिंग के अंदर कर रखी है, तो जो भी आपके बीटेक के अंदर सब्जेक्ट थे वो सभी आपके प्रोफेशनल नॉलेज के अंदर आएंगे, ठीक है। तो जैसे जूनियर इंजीनियर का एग्ज़ाम है तो उसके अंदर साठ प्रश्न आएंगे आपके 120 नंबर के प्रोफेशनल नॉलेज के, यानी जो टेक्निकल आपने अपने कॉलेज के अंदर पढ़ रखा है, ठीक है। एंड इसी प्रकार जो अदर वैकेंसीज है जिनके अंदर प्रोफेशनल नॉलेज का सिलेबस ऐड हो रखा है तो उनका जो डिग्री से संबंधित प्रश्न आएंगे, ठीक है। एंड जो रीजनिंग मेंटल एबिलिटी के ये आठ प्रश्न आएंगे, तो ये कॉमर्शियल असिस्टेंट स्टेनोग्राफर का अलग है। बाकी जो आप देख सकते हैं ये कॉमर्शियल असिस्टेंट जूनियर अकाउंट जो स्टेनोग्राफर एंड जूनियर असिस्टेंट का थोड़ा अलग है, जिसके अंदर क्वेश्चन का वेटेज अलग है, मार्किंग अलग है, ठीक है। तो एक बार आप ये इसका देख लें पहले, तो इसके अंदर जो आपके एलडीसी का जो स्टेनोग्राफर के अंदर 20 नंबर के 20 प्रश्न आएंगे एंड जो राजस्थान जीके के 45 नंबर के 90 प्रश्न आएंगे एंड जो इंडिया जीके एंड जो करंट अफेयर एवरीडे साइंस के 15 नंबर के सॉरी पंद्रह प्रश्न आएंगे 30 नंबर के and Hindi English and mathematics आपके 20-20 नंबर के 20-20 प्रश्न आएंगे। तो टोटल 140 प्रश्न रहेंगे 200 नंबर के। क्योंकि इसके अंदर टाइपिंग रहेगा इसलिए यहाँ पर थोड़ा जो एग्ज़ाम स्कीम है थोड़ी चेंज हो रखी है। और नेगेटिव मार्किंग आपको मैं बता चुका हूँ वन बाई फोर्थ है, ठीक है। वन बाई फोर आपकी नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर रहेगी, ठीक है दोस्तों। तो आप सभी ये देख लीजिएगा। एंड इसी के साथ ही जो आप आपके assistant personnel officer, junior legal officer, junior accountant, informatics assistant and जो अदर आपके जूनियर इंजीनियर, असिस्टेंट इंजीनियर, तो उन सभी के अंदर ये सिलेबस आपका कॉमन रहने वाला है, ठीक है। जो Hindi, English, mathematics and GK का जब भी मैंने we syllabus बताया है वो सब के अंदर सेम रहेगा, ठीक है। बाकी उनमें सिर्फ मार्किंग अलग अलग रहेगी, ठीक है। तो प्रोफेशनल नॉलेज के साठ नंबर के 120 प्रश्न रहेंगे, रीजनिंग एबिलिटी के आठ नंबर के आठ प्रश्न रहेंगे एंड जो जीके के अंदर है, जो राजस्थान जीके का है छत्तीस नंबर के छत्तीस प्रश्न एंड जीके एंड जो डेली साइंस के बारह प्रश्न रहेंगे बारह नंबर के। बाकी हिंदी, इंग्लिश, मैथमेटिक्स आठ आठ नंबर के आपके आएंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं जो पार्ट बी के अंदर अस्सी नंबर के अस्सी प्रश्न रहेंगे एंड प्रोफेशनल नॉलेज के साठ नंबर के जो साठ प्रश्न रहेंगे एक सौ बीस नंबर का। और इसमें जो प्रोफेशनल नॉलेज के अंदर आपको साठ मिनट मिलेंगे एंड जो ये अदर है इसके अंदर भी साठ मिनट मिलेंगे। तो टोटल दो घंटे का आपको टाइम मिलेगा एग्ज़ाम के अंदर और एग्ज़ाम I B P S C करवाने वाला है। और Techno Rajasthan डॉट कॉम पर आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो आपको ये जानकारी देनी थी और Techno Rajasthan डॉट कॉम पर ये पी डी एफ फाइल आपको मिल जाएगी सिलेबस की, ठीक है, जो भी मैंने बताया है, ठीक दोस्तों। तो आप सभी देख लीजिएगा एक बार फिर से आपको सिलेबस क्या मैं बता देता हूँ और इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार आपका ये सिलेबस रहेगा, तो इसका अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much and best of luck.